दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ AGI के बारे में और हम जानेंगे कि ये क्या है, कैसे काम करता है। साथ ही हम ये भी डिस्कस करेंगे कि एआई कितने प्रकार की होती है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम मोहित, आप देख रहे हैं tech Nandan. Let's start. दोस्तों, AGI जिसकी फुल फॉर्म होती है artificial general intelligence, यह टर्म artificial intelligence के उस काल्पनिक लेवल के लिए उपयोग किया जाता है जिसमें एआई उन टास्क को करने में कैपेबल होगी जो एक इंसान कर सकता है। दूसरे शब्दों में artificial intelligence का वो दौर जिसमें मशीनें इंसानों की तरह problem solving, decision making, communication और लर्निंग जैसे कामों को करने के लिए तैयार हो जाएंगी। दोस्तों, artificial intelligence के थ्री स्टेज होते हैं। पहला artificial narrow intelligence, दूसरा artificial general intelligence और तीसरा artificial super intelligence. और आज के समय में हम जो एआई यूज़ कर रहे हैं वो artificial intelligence का फर्स्ट स्टेज यानी कि artificial narrow intelligence है, जिसमें एआई सिर्फ स्पेसिफिक टास्क को करने के लिए ही बनी है, जैसे क्वेश्चन का आंसर देना, म्यूजिक प्ले करना, लैंग्वेज ट्रांसलेशन और प्लेइंग गेम। लेकिन जब बात आती है AGI के काम करने की, तो इस फील्ड में भी रिसर्चर्स द्वारा अलग-अलग अप्रोच हासिल की है, जिसमें पहली तो है मशीन लर्निंग टेक्निक, जिसमें ऐसी एल्गोरिदम बनाई जाती है जिसमें मशीन को डेटा प्रोवाइड किया जाए तो उसको एनालिसिस करके वो सीख सके और समय के साथ अपनी परफॉर्मेंस को भी इम्प्रूव करे। और दूसरी अप्रोच है brain inspired system बनाना, जो ह्यूमन ब्रेन के स्ट्रक्चर और कार्य की नकल करके उसी की तरह काम करे। और इसके अलावा कुछ शोधकर्ता मोर कैपेबल AGI बनाने के लिए मल्टीपल एआई सिस्टम की कंबाइनिंग के आईडी की खोज कर रहे हैं। दोस्तों, बस फिलहाल के लिए इतना इस वीडियो में। अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड के साथ और हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.